नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज हम देखने वाले हैं आप बैंक ऑफ बड़ौदा का जो ATM card यूज़ कर रहे हो उसको कंट्रोल कैसे कर सके। कंट्रोल मीन्स आप बैंक ऑफ बड़ौदा का जो ATM card यूज़ करते हो, आपको पता ही होगा आजकल बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं ATM card में। कोई फ़ोन करता है आपका पिन दे दीजिए, आपका ये ATM card नंबर दे दीजिए, मैं बैंक से बात कर रहा हूँ, ऐसे कुछ भी बात बना के आपके पास एटीएम नंबर वगैरह ले लेता है। बहुत सारे रास्ते हैं फ्रॉड करने। मतलब आप अपना एटीएम कोई टेनर के लिए ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो। मानो कि आपकी सैलरी एक तारीख को होती है तो आप जनरली एक से पाँच तारीख में पैसा उठाते हो, बाकी एटीएम का कोई काम नहीं है, तो आप उस केस में एटीएम ऑफ कर सकते हो। और दूसरा, आप ATM card अगर मॉल में आप खरीदी करने जाते हो, स्वैप करते हो, आपको आप देखते हो कि मेरा कोई स्वैपिंग वैपिंग तो मैं कहीं पे करता नहीं हूँ, मुझे कुछ काम पड़ता नहीं है, तो आप वो जो पर्टिकुलर स्वैप करने वाला होता है पीओएस पे, उस पर पर्टिकुलर आप बंद कर सकते हो। अगर ऑनलाइन ट्रांजेक्शन, आप कोई ऑनलाइन ट्रांजेक्शन बहुत लोग नहीं करते हैं कि भाई मैं कोई रिचार्ज वगैरह कुछ नहीं करना है, मुझे तो खाली एटीएम से पैसा ही उठाना है, तो उसके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप अगर ये ऑफ करते तो ऑनलाइन ट्रांजेक्शन, तो ऑनलाइन कहीं पे भी नहीं चलेगा एटीएम, खाली एटीएम मशीन में ही चलेगा। अगर फॉरेन ऐसे ही इंटरनेशनल इंटरनेशनल फ्रॉड भी बहुत हो रहे हैं, कोई मेल आ जाता है, उसमें कोई लिंक आती है, अपना डेटा दे देते हैं, फिर उससे पैसा कट हो जाता है। तो उस केस में क्या है, आपका एटीएम जनरली हम इंटरनेशनल यूज़ बहुत कम लोग करते हैं, इसलिए इंटरनेशनल यूज़ के लिए आप पर्टिकुलर बंद कर सकते हो कि मेरा एटीएम इंटरनेशनल नहीं चले, तो वो भी हो सकता है। इन शॉर्ट आप ATM card को अपने मैनेज आज के वीडियो में करना सीख जाइए। अगर आप मैनेज करते हो तो आप फ्रॉड से बच सकते हो, प्रिवेंटिव स्टेप आगे से ही आप ले सकते हो। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे only for bank of Baroda related useful video आपको मिलती रहे।
सबसे पहले तो आप बैंक ऑफ बड़ौदा का जो मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है वो आप लॉगिन कर दीजिए। मैं यहाँ पे लॉगिन कर देता हूँ। लॉगिन करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ, आ जाएगा। इसमें आपको लास्ट वाले ऑप्शन में चले जाना है कार्ड सर्विस। कार्ड सर्विस में जैसे ही आप जाओगे तो फर्स्ट वाला ऑप्शन है मैनेज डेबिट कार्ड, उसमें जाना है। मैनेज डेबिट कार्ड, यहाँ पे मेरा दो डेबिट कार्ड शो कर रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर मुझे टेम्पररी ऑफ करना है, मानो कि अभी मुझे कोई एक महीना डेबिट कार्ड की ज़रूरत है नहीं, तो मैं यहाँ से ऑफ कर सकता हूँ, आप देख सकते हो। टेम्पररी ब्लॉक, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। आपका जो एम पिन यानी कि दूसरा वाला जो पासवर्ड है वो एंटर कर देना है। Your card has been block temporary, मतलब अब मेरा कार्ड ब्लॉक हो गया है, मुझे कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अभी मुझे जब चालू करना है तब मैं कर सकता हूँ। यहीं से आपको चालू करना है टेम्प टर्न ऑन अनब्लॉक, उसके ऊपर सिंपल क्लिक करना है। ये जो सब है वो आपको यस कर देना है।
और प्रोसीड, और आपका पिन, एम पिन है वो डाल देना है। Debit card channel permission has been successfully updated, मतलब मेरा कार्ड ऑन हो गया है, आप देख सकते हो। अभी फिर से ब्लॉक करना है तो फिर से ब्लॉक कर सकते हैं, मतलब ये टेम्पररी ऑन ऑफ का ऑप्शन हो गया। ये ऑप्शन खास इंपॉर्टेंट है, सभी लोगों को ध्यान से देखिए क्योंकि ये बहुत यूज़ होने वाला है ऑप्शन। ये मैनेज चैनल चैनल में आप चले जाइए। मैनेज चैनल में टोटल दो चैनल है, एक है India with in India limit और एक है इंटरनेशनल। अभी मानो कि मैं ये ऑफ कर देता हूँ, ये सिंगल मतलब एटीएम ऑफ, मतलब मशीन से पैसा नहीं निकलेगा। ये दूसरा है पीओएस। पीओएस मतलब हम जो मॉल में खरीदी वगैरह करते हैं उसमें स्वैप करते हैं, उसको बोलते हैं पीओएस मशीन। ये अगर मैं ऑफ कर देता हूँ तो उसमें नहीं चलेगा। ये ऑनलाइन ई कॉमर्स मतलब कोई भी ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, रिचार्ज करते हैं, कोई रेलवे टिकट बुक करते हैं, ऑनलाइन काफ़ी सारे लोग फ्रॉड करते हैं, आपको पता होगा। आप में ओटीपी वो लोग क्या करते हैं, ATM का नंबर वगैरह ले लेते हैं, फिर ऑनलाइन कुछ कुछ भी खरीदी वगैरह कुछ भी वॉलेट से करते हैं, फिर आप में ओटीपी आता है, आप वो ओटीपी दे देते हो, आपके अकाउंट से पैसे निकल जाते हैं। लेकिन आपने जो यहाँ पे ऑनलाइन ई कॉमर्स वाला ऑप्शन अगर बंद कर दिया तो फिर ऑनलाइन कुछ नहीं होगा। अगर मानो कि खाली आपको एटीएम से पैसा निकालना है तो ये ऑन रखना है, बाकी ये दोनों ऑप्शन ऑफ रखना है। आपको ऑनलाइन भी ज़रूरत नहीं है, पीओएस में भी ज़रूरत नहीं है, खाली पैसा उठाना है तो खाली ये वाला फर्स्ट वाला ऑन रखिए। अभी नीचे जाते हैं तो ये दूसरा है फॉर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन, मतलब फॉरेन में, फॉरेन में आपको एटीएम लेके जाना नहीं है, जिस लोगों को जाना है उसके बाद अलग है, बाकी जनरली 90% लोग को फॉरेन का कुछ काम नहीं होता है। और फॉरेन के फ्रॉड बहुत सारे होते हैं, नाइजीरियन मेल आते हैं, मेल में कोई एक्सेस करते हैं तो उसमें पैसा डेबिट हो जाता है। तो मेरे हिसाब से तो आप जो फॉरेन चैनल है वो बंद ही कर दीजिए, बरोबर। खाली एटीएम ही यूज़ करना है, बाकी मुझे कुछ यूज़ नहीं करना है। तो प्रोसीड, आप अपना एम पिन डाल दीजिए। डेबिट कार्ड सक्सेसफुली अपडेटेड। अभी ये हो गया मेरा बंद। अभी आप देख सकते हो, देखो ये सब बंद है, खाली एक एटीएम में ही चालू है। अगर आपको चालू करना है तो सिंपल वही प्रोसेस है। अगर आपको ऑनलाइन मानो कि कभी कोई यूज़ करना है तो चालू कर दीजिए, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन ये सब जो है छोटी छोटी बात है आपको फ्रॉड से बचाएगी, ये आप खास ध्यान ध्यान रखने वाली बात है। ये सब चालू हो गया। अभी सेट लिमिट, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है सेट लिमिट। अभी मानो कि मेरे ATM card की लिमिट है पचास हज़ार, लेकिन मुझे मैं जनरली पाँच हज़ार ही उठाता हूँ एटीएम मशीन से, ज़्यादा ज़रूरत होती नहीं है। तो ये यहाँ पे ऐसे कर देने का लिमिट पे लाके ये आपकी लिमिट सेट हो गई। अभी पाँच हज़ार मानो कि आपका एटीएम खो गया और कुछ गड़बड़ हो जाती है, कोई कोई तो क्या पासवर्ड लिखते हैं एटीएम पे, कृपया करके ऐसा तो मत कीजिए, पासवर्ड तो लिखिए ही मत, किसी के हाथ में आ जाएगा तो पूरा पैसा निकाल लेगा। लेकिन आपके यहाँ पे लिमिट सेट होगी तो वो वो लिमिट के हिसाब से ही कर सकेगा, बाकी कुछ नहीं निकलेगा उससे। मतलब फ्रॉड होगा तो भी एक लिमिट तक ही होगा।
उसमें ज़्यादा रिस्क वाली बात है नहीं, मतलब आप इन शॉर्ट आप लिमिट सेट कर सकते कर सकते हो यहाँ पे। अब ये दूसरा है सेट ऑनलाइन ट्रांजैक्शन लिमिट, मतलब ई कॉमर्स पी ओ एस ये लिमिट आप कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो। मानो कोई रिचार्ज वगैरह करना है, कोई इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करना है ऑनलाइन, कोई लोग कहते हैं नहीं हमारा तो ऑनलाइन तो बिल पेमेंट होता ही है तो हम ऑफ़ कर दे तो कैसे चले, लेकिन ऑफ़ नहीं करो आप। एक काम करो, आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल कितना हो आता होगा, हज़ार दो हज़ार, रिचार्ज पाँच सौ हज़ार का करना होता है, ज़्यादा से ज़्यादा यही होता है। रेलवे टिकट सब मतलब दो सौ पाँच सौ हज़ार के बीच होता है। तो आप क्या करें, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की लिमिट मेरे हिसाब से आप है ना पाँच सात हज़ार रख दीजिए, दस हज़ार ज़्यादा से ज़्यादा। मतलब कोई भी कभी भी कोई दिक्कत होती है, फ्रॉड होने का चांस होता होता है, तो इसमें लिमिट सेट होती है, इसलिए उससे ऊपर नहीं जाएगा। मतलब ये यहाँ से कर सकते हो, इसमें सिंपल है, कुछ नहीं करना है, यहाँ सेट करके प्रोसीड करना है। प्रोसीड करके कंफर्म पे क्लिक करके आपको अपना एम पिन डाल देना है। लिमिट सेट सक्सेसफुल है, आप देखो लिमिट सेट हो गई, यहाँ पे सेट हो गया है। तो ये बहुत काफ़ी सिंपल है टर्न ऑन और ऑफ करने के लिए, चैनल मैनेज करने के लिए और सेट लिमिट के लिए। तो देखा आपने, काफ़ी सिंपल और इजी प्रोसेस है।
दोस्तों आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।